ग्रीन एस फांडेशन एक गेर सरकारी संगठन और गेर लाबदाइक संगठन है ग्रीन एस कौन 2017 से ग्रीन बिल्डिंग समागरी को बढ़ावा देने के लिए सम्मेलन और प्रदस्नी ग्रीन एस कौन कायोजन कर रहा है 2019 में विस्टे स्रिय रास्टी प्रद्योगी की संगस्थान नाकपुर के साथ संयुक तुरूप से ग्रीन एस कौन कायोजन किया गया था पिछले साल यह है आयुजन भुपाल में विग्यानी की और आध्योकी की अनुसंधान परिसद उन्नत समागरी और समागरी और प्रक्रिया अनुसंधान के साथ संयुक तुरूप से अज़ित किया गया था इस वर्स ग्रीन एस को अन 2021 और ग्रीन बिल्ड को अन 2021 का उजन 16, 17 और 18 दिसंबर 2021 को इंस्टिटूशनल ओफ एंजिनरिंग इंडिया नाकपुर सेंटर के साथ संयुक तुरूप से किया जा रहा है ग्रीन बिल्डिंग मटेरियल निर्माताओं बिजलिव उत्पाद को सिमेंट उद्योके को फ्लाई एस उपयोग करताओं सोध करताओं और विद्वानों सावजनिक और निजी छेतर के संगड़नों का प्रतिनिधितों और प्रदर्सकूप में भाग लेने वालों की उम्म स्री नितीन राउत माननिय नवीन और नवनिकरन उर्जा मंतरी महरासासन 16 दिसंबर 2021 को इंस्टिउशनल लॉफ इंजिनेरिंग नौर्थ अंबाजरी रोड नाकपूर में संभिलान के उद्गाटन करेंगे स्री नितीन गड़करी माननिय सड़क परिवाल मंतरी भारस सरकार 18 दिसंबर 2021 को समपन के दारान मवजूद रहेंगे माननी स्री कृपाल तुमाने सांसद लोकसबा, डक्टर विकास महात्मे सांसद राजसबा, माननी स्री सुनील केदार, पसुपालन डेरी, विकास खेलेवं युवा कल्याण मंतरी, स्री आसीज जैसवाल, माननी अध्यक्ष महाराच राज खानन निगम, स्री दयासंकर स्री विकास थाक, रे माननी विधायक और कई अतिथी व्यक्ति सम्मिलन में भाग लेंगे, आप अधिक जानकारी के लिए www.greenescon.com पर जा सकते हैं रोल? रोल, रोल स्री रोल स्री जैस रोल सर्व एश्चारी कर्णारी ग्रीन इश फांडेशन दोहजार सत्रा से फलाइश और ग्रीन बिल्डिंग माटेरियल पे एक आयोजन करता है, इंटरिशन कॉंफरेंस भी होती है, एक्जिबीशन भी होती है, और जहां तक नापूर मुल्ह का सवाल है 2017 में नाप्तुर में हुई 2017 में अमिटकर कॉलेज है उनके प्रांगड में बहाँ पर होई थी 2019 में विए एन इटी के साथ में हुई 2020 में लोपाल में थी CSIR उनके साथ में कर दो और इस बार आप्तुरी है फिर से की जा रही है इसमें institution of engineers हमारे साथ हैं, महाजैनको है, महारश्या pollution control board है और बहुत सारी संस्ताइं हैं, मात्माफुले corporation है, डाल्मिया cement भी इसमें सामाय साथ जुड़ा हुआ है तो इस आयोजन में हम अलग-अलग जो technologies flash के छितर में हुई हैं और exhibition भी उसमें रहेगी, तो प्रयास रहेगा कि किसी तरह से जो carbon emission हमको कम करना है और green building material का इस्तिमाल करके हम वो कम कर सकते हैं, यह इसमें प्रयास देने वाला है तो इसमें महाराश्या pollution control board का एक presentation है, जो यह बताएगा कि महाराश्या में क्या स्थिति है महाजेन को ने, चुकि महाजेन को और महाराश्या का जो energy department है, तो इसकी सबसे पहले policy 2016 में बनी थी महाराश्या एक अकेला राज्य है देश का जिसकी अपनी independent policy है और यह policy का उद्देश ही किसी तरह से global warming को कम करना है और flash को as a green building material प्रमोट करना है इसमें महाराश्या pollution control board का presentation रहेगा, इसमें NTPC चुकि वो सबसे बड़े देश के producer है इसलिए उनका presentation रहेगा उसमें बताएंगे कि किस तरह से NTPC flash को उपयोग जादा से जादा बढ़ा रहा है और नई technologies को प्रमोट कर रहा है